जी असलाम उलेकुम, आपको मैंने Plotly के Plot बनाते वकद एक छोटी सी assignment दी थी कि आपने जो Animated Plots हैं उन्हें GIF File और MP4 File के अंदर convert करना है So I will give you the solution in this video आपने जाना है directly उसी notebook पे 4 यानिके Animated Plots वाली और अगर आप गौर करेंगे यहाँ पे Save Plot as GIF Animation यानिके उपर से अगर आप आएंगे Animated Plots हैं Animated Plots के अंदर आपको मैंने यह Plot बनाना दिखाया था यह वाला जिसको हमने Animation के अंदर convert किया था and then यह वाला Plot जो है हमने different animation इसकी बनाई थी अब इसी Plot को, say for example, अगर आप यहाँ पे assignment देखें तो मैंने बोला था MP4 या GIF file के अंदर convert करें तो आप अगर figure के अंदर उसे convert कर लें दें तो this is how you can convert that into HTML लेकिन GIF के अंदर convert करने के लिए या GIF file या GIF file जिसे बोलते हैं उसके अंदर convert करने के लिए you need to write that code आपने pandas, numpy, io और pill को import करना है और plotly px के साथ ही करना है यह आपका plot हो गया जिसको आपने figure के अंदर store कर लिया और हर figure के अंदर आपने for loop चलाना है यानि कि यह जितने frames हैं वो इसके अंदर फिर save हो जाएंगा यानि कि हमारे पास fig.frames यानि कि यह जो हमारे पास figure भनी है उपर इसके हर frame फ्रेम क्या होता है यह जो हमने यहां पर इसको प्ले किया यह हर फ्रेम की यहां पर वैलियू जा रही है ठीक है उस हर फ्रेम की वैलियू को हमने स्टोर करते जाना है यानि कि जो प्लॉट यहां पर आए इसकी वैलियू पिछले की पिछले की पिछले की पिछले की पिछले क यह सारे plot हम sequence में जमा करेंगे जमा करने के बाद उसको frames के अंदर save कर लेंगे यह वाली फाइल तो यह जो code का chunk है यह basically उसके अंदर save करता है PNG files को gather करता है और scale 3 का मतलब है high quality की अगर आप scale नहीं लगाते है यह high quality की नहीं होगी and then you can save each frame starting from 0 तो वहां से आप save करते जाएंगे और save करने के बाद आप उसको loop भी कर सकते हैं duration भी बता सकते हैं data भी कर सकते हैं इससे क्या होता है कि आपकी जो value है वो बहुत clear color आपके पास आते हैं और यह आपका path है जिसको आप दे सकते हैं तो मैंने इस code को run करने के बाद आपको जिफ फाइल जो है वो भी provide कर दी हुआ है you can see that if you go into the plotly plots and outputs और यह वाली जिफ फाइल आपके पास gap minder plot की होगी ठीक है अगर मैं इसको open करता हूँ right click करके let me see open with photos करता हूँ hopefully यह open हो जाएगी वरना photos का मेरे पास जो system में वो नहीं चलता but this is how your gif file can work and then मैंने same code आपको geo maps का भी दिया हुआ आप इसको भी animate कर सकते हैं same वो ही तरीका का और है और आपके पास यह geo files जो है वो animate हो जाएगी like this और मैंने यहाँ पे आपको एक और assignment दी थी जिसके अंदर मैंने यह बताया था कि आप जो है monthly month wise data को transform करेंगे तो यहाँ पे मैंने एक निया column या निया data set बना दिया है जो हमारा पूरा data set था जो मैंने आपको plotly के अंदर दिखाया था कि COVID-19 के cases जो है वो हर date के यानि कि 1 जनवरी 2021 से लेके 30 April 2023 तक का data है जो मैंने link भी दिया हुए और वो data यहाँ पे मजूद भी है COVID cases का this one आप इस data set पे plot बना रहे थे ठीक है so this is how you can convert that data assignment के solutions मैंने इनी notebooks के अंदर जो हैं वो रखती हूँ में तो आप क्या करेंगे आप hopefully आपने assignment की होंगी अगर नहीं भी की हैं तो यह solutions को use करें और इसको utilize करें अपना ख्यार रखें दौा में याद रखें वीडियो को like कर दे और अगर like नहीं किया तो कर दें take care अलाफिस